हलो स्टूडेंट्स, स्वागे तत्वा डसादे, यूट्यूब चैनल पैरिस्टेडी ओनलाइन ते आज दोज अपना टॉपिक है प्लेइंग विद नंबर, एक्सरसाइज 5.3 देख कुछ क्वेस्टन लिखे हो ने बोड़ते हैं और आपा सौलव करांगे पहला क्वेस्टन है अपने कोल, राइट 5, 2 डिजिट नंबर, प्रोड़क्ट ऑफ फूस डिजिट इस इवन अपा की लिखने है, 2 डिजिट नंबर लिखने है, 5 जिन्ना दे डिजिट दा, जो अपा मल्टिप्लाई करियो की बंजे, अपने कोल, इवन बंजे मतलब 2, 4, 6, 8, इस तरह नी फॉर्म देवेच आजे, होन 2 डिजिट नंबर लिखने है आपा, जिए देखो आपा पहला नंबर की है 12, 12 देखो जेदे आपा डिजिट नों मल्टिप्लाई करियो, 1 इंटू 2, that is equal to 2, 2 अपने कोल की उन्दा है, इवन उन्दा, पहला नंबर की आपने कोल 12, क्योंकि 12 देखो डिजिट दी मल्टिप्लाई करियो, 1 इंटू 2, तक इन्ना आगया, 2, उस्तो बाद जापा लिखियो, 1 इंटू 4, so 1 इंटू 4 is equal to 4, that is also, इवन, उस्तो बाद जापा लिखियो, 4 इंटू 8, 48, 4 इंटू 8 is equal to 32, ये भी अपने कोल की है, इवन, इवन नमबर है क्योंकि 12 की है, इवन, उस्तो बाद आपा लिखियो, 64, 6 multiply 4, that is equal to 24, ए नमबर वी की है अपने कोल, इवन है, उस्तो बाद आपा लास्ट लिखियो, 18, that is 1 multiply by 8, that is equal to 8, ए नमबर वी की है अपने कोल, इवन, कोई मर्जी एग्जाम्पल लिखियो, जो तो अडिच्छा लिख सकते हो, पर एगल दा खास्ते हां रखना है, जो डिजिट दी multiply करिये, आपा, दो डिजिट ने, दो माँ दी multiply करिये, तक की होना चीद है, इवन नमबर होना चीद है, देखो, पंज नमबर ले मैं, अब दी मर्जिनाल सारे की आगे, अपने कोल, नमबर भी रह सकते हो, मैं चलो रेंडमली नमबर ले, तुसी लगातर नमबर भी रह सकते हो, 12, 14, 16, 18, 20, उस्तो बाद की आगे, next, write 3, 4 डिजिट नमबर, divisible by 9, अपा, तेन नमबर लिखने हा, 4 डिजिट नमबर, 4 डिजिट होना चीद होना चीद होना, जेड़ की है, 9 न सम करिए, और 9 न की होबे, multiple होबे, तो देखो जापा example लेए, 5, 5, 6, 2, even होना चीद हो, एथे लिखना पो लेगा, even number, ओके, होन जे 5, 5, 6, 2 लेए, 5 प्लस 5, 10, 10 प्लस 16, and 2, 18, 18 की है, 9 न मल्टीपल है, so that is our first number, तो स्यावदी marginal कोई होर भी ला सकते हो, पर त्याँ रखना number की होबे, even होगे, उस्तों बाद की ला सकते है, 1, 0, 2, and 6, जैपर digits सम करिए, 1 ते 2, 3, 3 ते 6 किना होगे, 9, 9 ते table चे 9 होदा, so ए नमबर भी की होएगा, divisible, ए नमबर भी की होएगा, even number, पहला भी अपने कोल की होएगा, even सी, उस्तों बाद एक और example लानी है, एक और example आपकेड़ी ला सकते है, 1 ला सकते है, 2, 1, and, sorry, 3, उस्तों बाद के लिए आपके चलो एक और कोई number आपके यूज़ कर देया, 1, 3, 3, and 2, ए भी आपके यूज़ कर सकते हैं, देखो, 1 ते 3, 4, 4 ते 3, 7, 7 ते 2 किना होगे, 9, 9 ते table चे 9 होदा है, ए नमबर भी की होएगा, परत्यान रखना है, नमबर की होए, एक ताट 4 डिजिट नमबर होए, मतलब 4 डिजिट होण, उस्तों बाद इवन होए, उस्तों बाद की होए, 9 नल डिविजीबल होए, मेरी यह ए एक्जाम्पल होए, तुसी जो मर्जी एक्जाम्पल है सकते हो, जिमें मैं तनू पहले दसे हैं, तो अड़ी एक्जाम्पल कोई भी हो सकते है, डिफ्रेंट भी हो सकते है, मेरी एई एक्जाम्पल दमाग चाहिए, मैं एई ही लिखते हैं, यह नमबर अपने को किया है, ओ नमबर है, जैटे किया है, 9 डिविजीबल है, 0 की अपने को वल, even नाल अपने को किया, 4 sum of digit should be multiple of 3 ता पहला ता बिल्कुल simple जले नहीं 3, 3, 3 and 3 सारी 3 लेयर मैं देखो 1, 2, 3, 4, 5 5 digit नमबर हो गया होने नहीं साम करो 3, 3, 6, 9, 12 and 15 3 दे टेबल जो 15 हो दे तहीं अपने कोल की है पहला नमबर जो 3, 4 divisible उसतो बाद की लेया सकते हैं 6 ले सकते हैं 5 दे 5 आपने 6 ले सकते हैं यह भी नमबर की अपने कोल 3, 5 divisible है क्योंकि 6, 6, 12, 13 24, 6, 3 3 दे टेबल जो 30 हो दे ए नमबर भी 3, 5 की है divisible है उसतो बाद यूज कर सकते हैं आपने 9 सारे दे सारे 9 और 5 डिजिट नमबर है 9, 18 27, 36 दे 45 9 दे टेबल जो 45 हो दे यह भी अपने कोल की है सही है मतलब सारी 3 दे टेबल जो 45 हो दे ए नमबर भी की है divisible है 3 नमब उसतो बाद एक और एक्जाम्पल लानी है एक और एक्जाम्पल करी ला सकते हैं आपना 1, 2, 3, 4, 5 और देको 1 ते 2, 3, 3, 6 6 ते 10 ते 5, 15 3 दे टेबल जो 15 हो दे यह नमबर भी की है divisible by 3 है मैं पहला ही दास चुके है एक्जाम्पल तोड़ी डिफरेंट हो सकते हैं मेरे नाव जुरूरी नी तोड़ी आंसर मैच करन परत्यान रखना है जो ने पुच्छा है ओचीज मिलनी चाहिए एस क्वस्टन ज की पुच्छा सीगा 5 डिजिट नमबर पंच पाइंट डिजिट वाल नमबर है उस्तो बाद किया divisible by 3 अपा इस साब नल देखने है जे नादा सम करिये 3 दा किया वे multiple जिवें दा किनना है 15 इन दा 30 इन दा 45 इन दा किनना है 15 इन नमबर किया 3 नल डिजिबल उस्तो बाद लास्ट क्वस्टन है राइट थी डिजिट नमबर डिजिबल बाए 3 वोस डिजिट आर कॉन्जिक्यूटिवली डिक्रीजिंग अगर इते एक वार्ड है consecutive consecutive दा मतलब किनना है लगातार consecutive दा मतलब किनना है लगातार उनने कहा कोई 3 डिजिट नमबर लिखना है जो 3 नल किया है डिजिबल है पहली condition था कहती 3 नल डिजिबल होगे second condition किया है जिदे digit है consecutively decrease होने चाहिए जो लगातार decrease होने चाहिए जिमें पहला number 5 है उस्तो बाद 4 उस्तो बाद किया गया 3 ता कोई मर्जी example लेख लो 9, 8, 7 चेक के में करांगे sum of digit 9 plus 8 plus 7 ये किनना होगे अपने कोल 24 so that is a divisible उस्तो बाद 8, 7, 6 वी चेक कर सक देओ that is equal to 21 7, 6, 5 ये अपने कोल किनना बनेगा 18 एवी डिवी डिवीजीबल 6, 5, 4 that is also divisible एवी आपने डिवीजीबल होगे उस्तो बाद 5, 4 ते 3 एवी डिवीजीबल होगे उस्तो बाद किया आगे अपने कोल 4, 3, 2 एवी डिवीजीबल हो 3, 2, 1 एवी अपने कोल किया है डिवीजीबल है तो जहाँ आपा 2, 1, 0 चेक करिए एवी डिवीजीबल है मैं तो अन्हों 10 एक्जाम्पला दास्ती है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 एक्जाम्पल दास्ती है मैं तो अन्हों तुसी कोई एक लिखनी है जेड़ी मर्ची लेख हो पर तिया आणकी रखना नमबर हो चूज करना जिन्दे वेच किया जो डिजीटल consecutively decrease हो रहे हो ठीक है जिमें थे 9 ए उदो बाद 6, 8 उस्त बाद किया गया 7 एक कोर condition किया 3 डिजीट नमबर होए कोई मर्ची एक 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 जामपल यूज कर सकते हो मैं 8 दी आठे एक जामपलां दसती है तुसी जो मर्ची एक जामपल यूज कर सकते हो अठा दे वेच हो तिया आणकी रखना एक ता नमबर लगाता हो कटना चाहिए decrease होना चाहिए नाले की होए थ्री डिजिट नमबर होए एस ही अपने को एक्सरसाइज 5.3 इन दे नाली अपना चैप्टर जो प्लेइंग विद नमबर है खतम होया नेक्स्ट वीडियो दे वेच आपा नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करांगे that is surface area and volume which is most important chapter of any class मैं any class दा मतलब की है 8th ली, 9th ली, 10th ली सारें दे वेच्चे ना दीखिया percentage हुन दी है exam दे वेच मतलब marks दे वेच्चे काफी ज़ादा हुन दी है इसलिए काफी ज़ादा important chapter अपने को surface area and volume